हेलो एवरीवन, तो आप सभी का हमारे चैनल पे फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारे पास एक गुड़हल का पौधा है और ये काफ़ी सुंदर और काफ़ी हेल्दी भी है और इसमें देखिए बहुत सारे फूल भी आ रहे हैं और ये पूरे ठंड में फूल आते ही रहे हैं, बिल्कुल भी इसके ना पत्ते गिरे हैं और ना ये ख़राब हुए हैं। और इसे मैं अभी दिखाऊं तो इसे मैं बिल्कुल ही यहाँ पर देखिए छोटे से एकदम गमले में लगाया हुआ है और इसे लगाए हुए मुझे छः महीना हो चुका है और इसका वीडियो मैं शेयर की थी। इसे मैं छोटी सी कटिंग से लगाई थी और ये देखिए छः महीने में इतने सुंदर और इतने हेल्दी पौधे बन गए हैं और ये देखिए बिल्कुल भी डोरमेंसी में नहीं गए हैं। तो आज मैं इसी पे काम करने वाली हूँ। तो आज मैं इसके फिर से रिपोर्टिंग करूँगी और इसमें मुझे बहुत ज़्यादा फूल चाहिए और बड़े-बड़े फूल चाहिए। तो इसके लिए हमें चाहिए कि इसे थोड़ा सा हमें चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने गमला लिया हुआ है और उसमें मैं नीचे किचन वेस्ट डाली हूँ बहुत सारा और थोड़ा सा कोयला का टुकड़ा था हमारे पास तो मैं वो भी डाल देती हूँ। जो भी वेस्ट रहता है मैं डाल देती हूँ, फ़ायदा ही होता है पौधों के लिए। और इस तरह गमले में हमें पौधे निकालना आसान होता है। देखिए हमने पौधे निकाल लिया है। वीडियो बहुत लंबी हो जाती है इसलिए मैं ज़्यादातर नहीं दिखा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने पौधे निकाल लिया और इसकी रूट देखिए कुछ इस तरह से भर भर के हो गई हैं। और ये छोटे गमले में था तो मुझे बहुत दिक्कत हो रहा था क्योंकि गर्मी आ गई तो मुझे बार बार पानी डालना पड़ रहा था। तो इसीलिए मैं सोच रही हूँ कि आज इसे रिपोर्ट ही कर देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा जड़ हम नीचे से हटा देते हैं इस तरह से हल्के हल्के, और ये इतना आसानी से नहीं निकलता है, बहुत मुश्किल होता है। तो इसे किसी भी पतली चीज़ से इस तरह से ले लें और उसे हल्का हल्का इसी तरह से निकालें। तो मैं निकाल लेती हूँ, उसके बाद दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने निकाल लिया है इसे और मैं ज़्यादा मिट्टी नहीं निकाली हूँ क्योंकि मेरे पास पौधा ज़्यादा नहीं है तो मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ, इसीलिए थोड़ी सी मिट्टी रहने भी दिया है। तो अब मैं आप लोगों को मिट्टी दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमारी पुरानी वाली ही मिट्टी है, थोड़ा सा मैंने उसे सुखा लिया था। और इसमें मैं क्या क्या मिलाई, थोड़ी सी हल्दी है, थोड़ी सी नीम कली है, थोड़ा सा मैं राख मिलाई हूँ। राख भी पौधों के लिए अच्छा ही होता है। और ये मैं थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट मिलाई हूँ आधा चम्मच के करीब। और ये कैल्शियम के लिए मैंने थोड़ा सा चूना लिया हुआ है और ये बुझा हुआ चूना है, तो आपको किसी भी पान दुकान से ये मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए ये है वर्मी कंपोस्ट, एक के जी के जैसा मैं वर्मी कंपोस्ट भी मिलाई हूँ और मैंने ढेर सारी मिट्टी यहाँ पर बनाई हुई है। और इस पर मैंने थोड़ा सा किचन वेस्ट का खाद भी डाला है। और एक चीज़ और मैं दिखाना चाहती हूँ, यहाँ पर ये देखिए चाय पत्ती है, तो ये हमारी यूज़ की हुई चाय पत्ती है, तो इसे मैंने अच्छे से धो लिया है और सुखा कर और इसे भी मैं डाल दे रही हूँ। तो फूलों को पौधों के लिए ये सब चीज़ डाल सकते हैं और कोई भी किचन वेस्ट का चीज़ है तो उसे आप डाल ही सकते हैं। तो इस तरह से सभी मिट्टी को मैंने मिला लिया और इस पर मैं गमले में डाल दे रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरह गमले में डालते जाएं और हल्की हल्की दबाते जाएं क्योंकि किचन वेस्ट हमने डाला है तो इस तरह से वो हल्का हल्का हो जाता है। तो इस तरह से हल्का हल्का दबाते जाएं तो इससे एयर नहीं बनेगा बीच में, तो पौधों पे फंगस नहीं आएगा। तो जब भी मिट्टी डालें तो इस तरह हल्के हल्के दबाते जाए। तो देखिए इस तरह से हमने इसमें डाल लिया और अब इस पौधे को रख देना। और देखिए हमने इस पौधे की सारी मिट्टी नहीं हटाई है, क्योंकि देखिए हमारे पास अभी ज़्यादा पौधा नहीं है तो मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ। पूरी मिट्टी भी हटा सकते थे, लेकिन अभी मैं नहीं हटाऊँगी, मैं इसी तरह लगाऊँगी ताकि हमारे पौधे अच्छे से बने रहें। और देखिए इसके ऊपर हमने सारा मिट्टी डाल दिया है, तब ये हमारा लगकर तैयार हो गया है। और अब इसमें अच्छे से पानी डाल देना है और इसे मैं दो दिन तक थोड़ा सा शेड में रखूँगी, उसके बाद इसे धूप में ही रख दूँगी। तो अब इस तरह से ऐसा करने से हम लोग का क्या होगा कि पौधे पे अच्छे से फूल आने लगेंगे और गर्मी में इस तरह का काम हम लोग को करना ही पड़ता है। तो दोस्तों अभी मैंने सिर्फ इसकी रिपोर्टिंग ही की है और इसे मैं कट बिल्कुल भी नहीं करूँगी, क्योंकि ये हमारा बहुत अच्छा पौधा और सुंदर भी है और इसमें बहुत सारी कलियाँ भी बनी हुई है, तो इसलिए मैं इसे अभी नहीं काट रही हूँ और इसे मैं थोड़ा सा घना होने दूँगी। तो बाद में देखती हूँ, अगर अच्छा नहीं होगा तभी मैं इसे कट करूँगी। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। Thank.